आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नमक पारे, वो भी चार तरह के और एक ही डो से। और मैंने इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स भी ऐड किया है जो हमारे इस नमक पारे को बहुत ही टेस्टी बनाएगा। तो चलिए बनाते हैं आज की नई और यूनिक रेसिपी। और ये खाने में भी बहुत ही मज़ेदार है और आप इसे एक बार बनाइएगा तो महीने भर खाइएगा। और वैसे भी ठंड का मौसम है, ठंड के मौसम में लगता है कि कुछ ऐसा बनाऊं कि बहुत दिनों तक चले। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डेढ़ कप मैदा लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मंगरेला और अजवाइन। अजवाइन हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल और हम यहाँ पर ऑयल तीन चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे इसकी जान, वो है सॉल्ट, और वो अपने टेस्ट के हिसाब से। और फिर हम इसमें चुटकी भर चीनी ऐड करेंगे और ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है और ये हमारे नमक पारे को बहुत ही डिलीशियस बनाएगा और खास्ता भी। तो आप एक बार ये ट्राई ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि ये कैसा बना था। और फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। तो लीजिए ये डो तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर 10 मिनट का रेस्ट देंगे। अगर आप चाहते हैं इसे जल्दी बनाने के लिए तो आप इसे थोड़ा ज़्यादा गूँथिएगा और रेस्ट मत दीजिएगा। और मैंने इस कप से एक कप पानी लिया था तो इसमें इतना सारा पानी बच गया है। तो आप डेढ़ कप के लिए, डेढ़ कप मैदा के लिए इतना सा एक कप पानी लीजिएगा। और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई को गैस पर रख देते हैं और उसमें ऑयल डालकर उसे गर्म होने देते हैं।
जब तक ऑयल गर्म होता है हम इसे कटिंग कर लेते हैं। तो हम इसे एक डो लेंगे और इसका एक रोटी की तरह बेल लेंगे। और मैं यहाँ आपको चार तरह के नमक पारे बता रही हूँ। जब भी कोई मेहमान आए तो आप उनके सामने ये रख दीजिएगा खाने को, तो वो कहेंगे आपने इतनी जल्दी कैसे बना लिया। वो हैरान हो जाएंगे जब आप बताइएगा कि हमने एक ही डो से तैयार किया है ये चार तरह के नमक पारे। तो हम यहाँ पर एक नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ की हेल्प से इसे चौकोर में कट कर लेंगे और रोटी को थोड़ा मोटा रखिएगा। इसे हम चौकोर में कटिंग कर लेते हैं। तो लीजिए, एक तरह का तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम दूसरा प्रकार भी तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हम एक थाली लेंगे और उस पर बॉल्स को रखेंगे और उसे रोटी की तरह बेल लेंगे और इसे बहुत ही पतला बेलेंगे। हम आपको दिखाते हैं जूम कर कर कि ये कितना पतला होना चाहिए। तो देखिए, ये इतना पतला होना चाहिए। और फिर हम इसे नाइफ़ की हेल्प से पतला पतला स्लाइस में कट कर लेंगे। और फिर हम इसी तरह से तीसरा भी आपको कटिंग कर दिखा देते हैं। तो हम इसके लिए एक ढक्कन लिए हैं और इसे गोल गोल में कट कर लिए हैं इस तरह से। आप इसी तरह से इसका भी कटिंग कर लीजिएगा। और चौथा हम कटिंग करेंगे ढक्कन का आधा आधा से। इसी तरह से हम सभी को ही कर लिए हैं।
तो लीजिए, चारों तरह का तैयार हो चुका है। यहाँ पर एक काजू कटिंग है, एक गोल शेप में है, एक चौकोर शेप में और एक लंबा शेप में। तो हम सारे को फ्राई कर लेंगे। अब हमें फ्राई करने में भी आसानी होगी क्योंकि मैंने सारे चीज़ों को एक साथ ही कटिंग कर लिया है। तो हम देखते हैं ऑयल गर्म हुआ है कि नहीं। तो देखिए ऑयल भी गर्म हो चुका है और जब हम इसमें थोड़ा सा ऐड किए हैं तो वो ऊपर आ गया। तो यही पहचान है कि हमारी ऑयल गर्म हो चुकी है। फिर हम मीडियम फ्लेम पर सारे नमक पारे को फ्राई कर लेंगे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक, क्योंकि ये मैदा है और मैदा को ज़्यादा मत कुक करिएगा, नहीं तो वो फिर जल जाएगा। तो देखिए ये हल्का गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे और ये जब निकल भी जाएगा ऑयल से तो ये अपने गर्माहट से थोड़ा सा और कुक हो जाएगा। इसीलिए आप इसे ज़्यादा कुक मत करिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा और आपको फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा। और आप फिर कहिएगा कि खुशबू आपने तो बताया और हमने बनाया, लेकिन वो आपके जैसा नहीं बना। तो उसका यही कारण होगा कि आप उसे ज़्यादा कुक कर लीजिएगा। तो अब एक तरह का तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम सा-, सारे टाइप को भी फ्राई कर लेंगे और इसे हल्का ठंडा होने दीजिएगा।
या देखिए दूसरा तरह का भी तैयार हो चुका है। अब हम इसे भी निकाल लेंगे ऑयल से और इसी तरह से हम तीसरे को भी फ्राई कर लेते हैं। और सभी को फ्राई करने पे आप हमेशा गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखिएगा, क्योंकि मीडियम फ्लेम पर रखने से वो थोड़ा खास्ता बनता है। अगर आप ऑयल भी नहीं यूज करिएगा ना, फिर भी वो खास्ता बनेगा अगर आप मीडियम फ्लेम पर फ्राई कीजिएगा तो। इसी तरह से हम सभी को फ्राई कर लिए हैं। तो लीजिए तैयार है चार तरह के नमक पारे। ये हुआ पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो हम आपको टेस्ट करके और चेक करके दिखाते हैं कि देखिए कितना खास्ता है। ये पूरी तरह से चूर हो चुका एक ही हाथ से। है ना ये मज़ेदार रेसिपी। तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। और ट्राई करने के लिए आपको इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी और जो कि इंग्रेडिएंट्स सारे ये हैं। जब आप अपने घर पर मेहमान के लिए बनाइएगा तो मेहमान आपसे इसकी रेसिपी पूछे बिना नहीं रह पाएंगे। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल को SABSCRIBE करने पर कंजूसी मत कीजिए और इसे जितना से जितना हो सके SHARE कीजिए अपने फैमिली में, रिलेटिव में, अपने फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इसका लुत्फ़ उठा सके इस जायके का। तो फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।